आज की वीडियो में रेसिपी है एक बहुती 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 असानी से बना सकते हैं इसका टेस्ट इकदम मांगो फ्रूटी जैसा होता है जो हम बजार से लेते हैं और बेस्ट पार्ट यह है कि ना ही हम इसमें कोई आर्टिफिशल प्रेजर्वेटिव डालेंगे ना ही किसी तरह का इसमें हम सोटा यूज करेंगे एकदम परफेक्ट रेसिपी है जिसको आप अपने घर में बच्चों के लिए बड़ों के लिए बना सकते हैं और स्टोर भी करके रख सकते हैं एकदम रफ्रेशिंग और मज़ेतार इस जूस की रेसिपी को चलिए शुरू करते हैं तो इसके लिए हमें सबसे पहले दोनों तरह के आम चाहिए यहां पर मैंने दू लिए है एकदम पके हुए आम राइप्ट मैंगो और एक लिए है मैंने कच्ची वा मैंगो के वी स्टोर पर स tom करता यहां कियों करें इस सबस्यादु के रही है मैं पर शामिल करेंगे थोड़ा इस साब पानी थबाण थो अभी तो मैंगो जो आधा कप चीनी तो देखिए जो मैंने राइक्ट मैंगो लिये थे वह काफी मीटे थे तो मेरे लिए आधा कप चीनी बहुत है लेकिन यह चीज आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और जिस तरह के आम यूज कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग अजिस कर और अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर धकर पकाएंगे पांच मिनिट के लिए और यह देखिए पांच मिनिट के बाद हमारे यह अच्छे से पक रहा है इस पॉइंट पर अब मैं इसकी लिट को हटा दूगी और हम इसको थोड़ा सा चेक कर लेंगे यह देखिए एकदम बेत और यह जो जूस मैं अलग रख रही हूँ इसे डिसकार्ड नहीं करना है इसको हम बाद में यूस करेंगे इस तरह से स्ट्रेंड करने का मकसद यह है कि हम यह जो मैंगो के पीसीज में पके हुए यह मिल जाएं जिसको हम ठंडा करके ब्लेंड कर लेंगे तो देखिए यहा अब बचांगे रखा हुआ तो इसमें अम इस पल्प को आड कर देंगे इसको हमने पीसा है इससारा का सारा से इसमें एक स्ट्रासे से इसमें अट कर देंगे दोनों चीजें अच्छी सी ठंडी हो चुकी है यह जू वाटर है इसको तो मैंने फ्रिज में रख दिया था और यह जो पल्प है यह भी रूम टेंपरेचर पर ही है सारा इसमें आड़ करने के बाद अब आपको एक इस तरह से विस्क या किसी स्पून की हल्प से इसे बहुत अच्छे से ऐसे मिक्स करना है ताकि एकदम स्मूथ हो जाए और एक सार हो जाए यह देखे ऐसे इसको मिक्स कर फिर भी इस पॉइंट पर आप इसकी शुगर को चेक कर लिजेगा अगर आपको लगे के कम है तो आप इसमें थोड़ा सा पाउड़र्ड शुगर या शुगर सिरप आड़ कर सकते हैं वो इसमें इसमें इसले मिक्स हो जाएगा तो इस तरह देखे यह चीज ज़रूर कीज थोड़ा सा पानी और आड़ करेंगे तो यहां पर देखे दो कप पानी आड़ करने के बाद इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह से है तो अगर आप इसे फ्रूटी से कंपेर करें जो हम मार्केट से लाते हैं वो भी काफी थिकी होती है लेकिन फिर भी मैं इसमें थोड़ा सा पा थेंडा होने के लिए और इसके बाद हम इसे सर्फ करेंगे तो यह देखे कितना आसान था इसको बनाना और सबसे बेस्ट बात यही है किसमें किसी तरह का सोड़ा या प्रिजरवेटिव आड़ नहीं है एकदम स्मूर्ट टेक्सचर वाला मज़ेदाल थिक जूस यह बनके को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा I will see you soon in my next video till then goodbye and take care